मैं भारत सरकार का बहुत अभिनन्न करता हूँ और धन्यवाद भी देता हूँ कि भारत सरकार ने जो तेल आयात होता है उसके उपर कच्छे तेल पर 20 प्रतिशत और रिफाइंड पर 12.5-32 प्रतिशत बढ़ा कर इंपोर्ट ड्यूटी लगाई है इसके कारण सोया बीन के जो हमारे किसान है वो सीधे लाभानवित होने वाले हैं और बड़े पैमाने पर सोया बीन का जो भाव है वो किसानों को बढ़कर मिलने वाला है साथ साथ हमारे केंदर सरकार ने दूसरा जो निरने लिया है कि आज पर मिनीमम एक्सपोर्ट प्राइस समाप्त कर दी है और एक्सपोर्ट ड्यूटी 40 से 20 तक उन्होंने लाई है इसके कारण कि आज का किसान भी बड़े पैमाने पर लाभानवित होगा और साथ में जो बास्मती राइस है उस बास्मती राइस को भी एक्सपोर्ट की पर्मिशन तो थी ही लेकिन उस पर एक्सपोर्ट ड्यूटी थी उसको जिरो कर दिया है इसलिए हमारा जो धान का किसान है उसको भी इसमें बड़ा फाइदा मिलने वाला है फुल मिलाकर किसानों को एक बहुत बड़ी सवगात हमारे परधान मंत्री जी ने दी है मैं परधान मंत्री जी का बहुत बहुत आभार वेक करता हूँ बोड़ी नाम बगल गया है यह बहुत हर्श की बात है गुलामी के चिन्नों को मिटाया ही जाना चाहिए और गुलामी के चिन्नों को मिटाने का जो कारिये मोधी सरकार कर रही है मैं उसके लिए उन्हें धन्यवाद देता हूँ